Hello everyone, so welcome to our channel. Today we are starting a new chapter for class 10th mathematics, that is quadratic equation. तो आज हम quadratic equations को एक्सप्लोर करेंगे, जानेंगे कि इन इक्वेशंस का क्या यूज़ है, कैसे इनको सॉल्व करते हैं, क्या बेसिक रूल्स हैं इन इक्वेशंस को समझने के लिए, क्या बेसिक कंडीशंस हैं जो फुलफिल होनी चाहिए अगर हमें किसी एक इक्वेशन को quadratic equation बोलना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। जैसा कि बोर्ड पे आप देख पा रहे हो quadratic equation, ठीक है। Quadratic equation कहाँ से आया? पिछले चैप्टर में आपने पॉलिनोमियल्स पढ़ा है, तो पॉलिनोमियल्स में जब आपने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल पढ़े थे जो कि कुछ इस फॉर्म के थे, a x square plus b x plus c, ठीक है, इसको हम बोलते थे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, ठीक है। क्वाड्रेटिक वर्ड कहां से आया? क्वाड्रेटिक वर्ड आया है, क्वाड्रेटिक वर्ड आया है क्वाड से। Quad means related to square, ठीक है, ओके। अच्छा, अब देखो, अगर हम इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को, अगर हम इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को इक्वल टू जीरो कर दें, इक्वल टू जीरो कर दें, then it will become a quadratic equation. मतलब क्या होता है quadratic equation का? Quadratic equation का मतलब सीधा सा ये होता है, x की जो हाईएस्ट पावर है ना, x की हाईएस्ट पावर क्या है? x की हाईएस्ट पावर है टू। एक इक्वेशन quadratic equation तभी कहलाएगी जब उस इक्वेशन में x की पावर हाईएस्ट टू होनी चाहिए। अब समझो, इस इक्वेशन को थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं। यहां पे लिखा है a x square plus b x plus c is equal to zero. Equation कब बनती है? जब इक्वल टू का साइन आता है, ठीक। अब देखो ये ए क्या है? ए है, ए है coefficient of x square. X square के साथ ए आ रहा है तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट है ए। बी क्या है? B is coefficient of x, ठीक है, और सी क्या है हमारा? कांस्टेंट। सी कांस्टेंट क्यों है? क्योंकि इसके साथ कोई भी वेरिएबल नहीं है। अब देखो, इस ए को हम, इस ए को हम क्वाड्रेटिक कोएफिशिएंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा? Quadratic coefficient.
और b को हम बोलते हैं लीनियर कोएफिशिएंट। लीनियर कोएफिशिएंट क्यों? क्योंकि x की पावर यहां पे वन है। ठीक, अब समझो a x square plus b x plus c equal to zero. इस इक्वेशन को हमें जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा एक्सप्लोर करना है और ऐसे एक्सप्लोर करना है कि हमारे मन में कोई भी डाउट ना रह जाए। अगर मैं आपके सामने कोई इक्वेशन लिख दूं तो आपको ये कंफ्यूजन नहीं आनी चाहिए कि यार ये quadratic equation है या नहीं है। तो बहुत सारे फॉर्म्स हैं, एक एक करके हम स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। इतना नोट कर लो आप, a है कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का, b है कोफिशिएंट x का। ठीक है, क्वाड्रेटिक क्यों बोलते हैं? क्योंकि x की हाईएस्ट पावर टू है। ठीक, अच्छा अब मैं कुछ एग्जाम्पल लेता हूं, उसकी हेल्प से आप समझो कि अगर आपके सामने कोई इक्वेशन आ जाए, अगर आपके सामने कोई इक्वेशन आ जाए तो आप कैसे पहचानोगे कि क्वाड्रेटिक है या नहीं। कंडीशंस फुलफिल क्या क्या होनी चाहिए। अगर a x square plus b x plus c equal to zero लिखा है, यहां पे स्ट्रिक्ट कंडीशन क्या है, a की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, a की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। अच्छा, b की वैल्यू जीरो हो सकती है, b and c, b and c can be zero, b और c zero हो सकते हैं। अच्छा, अब भाई x, x यहाँ पे x square है और यहाँ पे x है, ये तो जीरो हो नहीं सकते, ये तो वेरिएबल है। जीरो क्या हो सकता है? A zero हो सकता है, b zero हो सकता है, c zero हो सकता है। It means quadratic equation जब हम बना रहे हैं तो a की वैल्यू को जीरो किसी भी हालत में नहीं होना चाहिए। मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, मैं लेता हूं a की वैल्यू, a की वैल्यू आप चेंज कर सकते हो, a की वैल्यू आप ले रहे हो सेवन, b की वैल्यू आप ले रहे हो टू और c की वैल्यू आप ले रहे हो थ्री। ठीक है, इसको इसमें पुट करो, a की वैल्यू सेवन पुट कर दी, सेवन एक्स स्क्वायर। मैं बिल्कुल बेसिक लेवल से पढ़ाऊंगा और up to the highest level आपको लेके जाऊंगा। आप बने रहिए हमारे चैनल के साथ में, आपको कोई भी डाउट ऐसा रह नहीं जाएगा। आप कोई भी बुक उठा लेना, आर डी शर्मा उठा लेना, एम एल अग्रवाल उठा लेना, कुछ भी उठा लेना आप, एनसीईआरटी के तो सारे क्वेश्चंस आप चुटकियों में बना लोगे। तो आप थोड़े पेशेंस के साथ देखो, वीडियो को एंड तक देखो और ये कोशिश करो कि आप शुरू के जो इंट्रोडक्शन क्लासेस हैं उसमें आप कॉन्सेप्ट बिल्डअप कर पाओ। ठीक है, ए की वैल्यू आप सेवन रख रहे हो, बी की वैल्यू आप टू रख रहे हो और सी की वैल्यू आप रख रहे हो थ्री। क्या ये हमारी quadratic equation है? क्या ये quadratic equation है? बिल्कुल है। क्यों है? x की हाईएस्ट पावर, x की x highest power is 2, ठीक, x की हाईएस्ट पावर 2 है, x की हाईएस्ट पावर 2 होनी चाहिए, उसके बाद ये हो चाहे ना हो, ये हो चाहे ना हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। एक केस और देखते हैं। अगर मैं कहूँ आपसे a की वैल्यू, a की वैल्यू आप 0 ले लो, a की वैल्यू क्या ले लो, 0 ले लो। आपने क्या कहा, a equals to 0, b equals to 3 and c equals to 7। ठीक, पुट करो जरा, a x square plus b x plus c equal to 0। ठीक, मैं एक बार a को 0 लूँगा, b को 0 लूँगा, c को 0 लूँगा, अलग अलग केस हम देखते हैं। ये हमारा केस नंबर 1। ठीक, a की वैल्यू 0 लो, जब a की वैल्यू 0 लोगे तो 0 इंटू एक्स स्क्वायर पूरा 0 हो जाएगा, ये हो जाएगा 0 plus b three x plus seven equal to 0। तो ये इक्वेशन 0 प्लस इसका कोई मतलब रह नहीं गया। क्या ये इक्वेशन इस तरह की हो गई? क्या ये एक लीनियर इक्वेशन हो गई? लीनियर क्यों हो गई? क्योंकि x की डिग्री, x has degree 1, x की डिग्री 1 है, x की पावर 1 है, तो ये जो इक्वेशन हुई ये लीनियर इक्वेशन हो गई। This is, this is not quadratic, ये क्वाड्रेटिक नहीं है। क्यों नहीं है भाई? क्योंकि यहाँ पे एक्स स्क्वायर का तो टर्म ही नहीं है। एक्स स्क्वायर का टर्म का कोई भी ये नहीं कहेगा कि एक्स को जीरो कर दो, भाई एक्स को जीरो नहीं कर सकते। एक्स के साथ जो कोफिशिएंट है ना, एक्स का जो कोफिशिएंट ए होता है उसको आप जीरो करो, जब आप उसको जीरो करोगे तो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा। सिर्फ वही एक केस ऐसा होगा जब ए की वैल्यू जीरो है, जब ए की वैल्यू जीरो है तो ए की value zero, zero into x square, this term will be zero. सिर्फ इसी केस में, सिर्फ इसी केस में Quadratic equation एग्जिस्ट नहीं करेगी। बाकी b को आप जीरो रखो चाहे c को जीरो रखो, उससे फर्क नहीं पड़ता। मैं दूसरा केस लेता हूं, आपकी बार में ले रहा हूं a equals to 5, b equals to 0 and c equals to 2। ठीक, अब देखो a x square plus b x plus c में वैल्यू पुट करनी, a की वैल्यू 5, 5 x square plus b की वैल्यू 0, 0 इंटू एक्स, c की वैल्यू 2। तो ये इक्वेशन क्या होगी बेटा, 5 x square plus 2 is equal to 0। क्या ये एक Quadratic equation है या नहीं? हाँ जी, this is quadratic, this is quadratic. Quadratic के लिए हमें कंडीशन क्या चाहिए? क्वाड्रेटिक के लिए हमें कंडीशन चाहिए जो वेरिएबल है हमारा x, variable की हाईएस्ट पावर 2 होनी चाहिए, जो कि यहाँ पे सेटिस्फाई कर रहा है। That is why this equation is a quadratic equation. भले ये x का टर्म नहीं है, ये x का टर्म यहाँ पे नहीं है, बट फिर भी ये Quadratic equation है। तो सबसे पहले आपको क्वाड्रेटिक को पहचानना सीखना है। थर्ड केस में लेता हूं, केस नंबर थ्री लेता हूं, ए की वैल्यू टू है, बी की वैल्यू फाइव है और सी की वैल्यू जीरो है, तो इक्वेशन क्या बनेगी, ए एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका two x square plus five x plus c की value zero plus zero is equal to zero. क्या ये Quadratic equation है? हाँ जी है। एक्स की हाईएस्ट पावर टू है, बाकी कुछ भी हो फर्क नहीं पड़ता। ये एक्स की जगह पे कुछ और भी हो सकता है, वाई भी हो सकता है, एम भी हो सकता है, एन भी हो सकता है, टी भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक्स, एक्स तो वेरिएबल है, it can take any form, Y M N T O P Q R, जितना भी आपको जो भी फॉर्म रखना है आप रखो, बट जो वेरिएबल है ना, ये होता है, ए होता है कोफिशिएंट और ये एक्स होता है वेरिएबल, ठीक है। तो इसकी जो हाईएस्ट पावर है वो टू होनी चाहिए, इसकी हाईएस्ट पावर टू है, हाँ जी है, बाकी कुछ भी हो हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। तो इस तरीके से आप Quadratic equation को पहले पहचानना सीखिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं standard form of quadratic equation. Standard form क्या है Quadratic equation की? तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। कोई भी इक्वेशन आपको दे दी जाए और बोल दिया जाए कि क्या ये क्वाड्रेटिक है, तो आप कह सकते हो कि हाँ भाई ये क्वाड्रेटिक है या नहीं। एक केस और लेते हैं हम। अब की बार मैं क्या करता हूँ, ए की वैल्यू टू लेता हूँ, बी की वैल्यू जीरो लेता हूँ और सी की वैल्यू भी जीरो लेता हूँ। अब देखो ए एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाएगा two x square plus b x, zero into x plus c, ये भी जीरो इक्वल टू जीरो, तो ये कितना हो गया two x square is equal to zero. क्या ये क्वाड्रेटिक है? हाँ भाई ये भी क्वाड्रेटिक है, हाँ भाई ये भी क्वाड्रेटिक है। कंडीशन एक ही याद रखनी है, वेरिएबल की हाईएस्ट पावर टू होनी चाहिए, जो कि यहाँ पे है। That is sufficient for equation to be quadratic, बाकी कुछ हो या ना हो, ठीक। अब ये टू एक्स स्क्वायर बराबर जीरो है, ये टू टी स्क्वायर बराबर जीरो भी हो सकता है, ये टू वाई स्क्वायर बराबर जीरो भी हो सकता है, ये टू एम स्क्वायर बराबर जीरो भी हो सकता है, ये टू एन स्क्वायर बराबर जीरो, कुछ भी हो सकता है। ये वेरिएबल की जो हाईएस्ट पावर है बस वो टू होनी चाहिए, बी और सी से हमें मतलब नहीं है। अब हम देखेंगे standard form of quadratic equation. Standard form में हम Quadratic equation को कैसे लिखते हैं। अगर आपको कोई इक्वेशन दे दी जाए, अगर आपको कोई इक्वेशन दे दी जाए और आपको पहचानने बोला जाए कि भाई Quadratic equation है या नहीं, अगर आपको दे दिया जाए seven minus two x plus five x square is equal to zero और आपको बोल दिया जाए कि भाई ये Quadratic equation है या नहीं, तो आप कैसे पहचानोगे? पहचानने का एक ही तरीका, वेरिएबल देखो पहले, वेरिएबल क्या है पूरी इक्वेशन में, what is the variable? Variable is, variable is x. फिर उसकी पावर देखो, x की हाईएस्ट पावर क्या है? टू। हाँ भाई क्वाड्रेटिक है, this is quadratic.
पहचानोगे कैसे? ए बी और सी क्या है? देखो एक्स स्क्वायर के साथ जो होता है वो क्या होता है? ए होता है। A x square plus b x plus c equal to zero होता है कि नहीं? ए के साथ जो होता है वो क्या होता है? एक्स स्क्वायर। तो ये क्या है? ए बराबर क्या हो गया? फाइव। आप कैसे पहचानोगे? एक्स के साथ में क्या होता है? बी होता है। तो बी की वैल्यू क्या है बेटा यहाँ पे? बी की वैल्यू है माइनस टू और सी की वैल्यू क्या है? सी की वैल्यू, सी कौन होता है जिसके साथ में वेरिएबल नहीं होता, सी की वैल्यू है यहाँ पे सेवन। कोई भी इक्वेशन दे दी जाए आपको पहचानना आना चाहिए कि वो क्वाड्रेटिक है या नहीं। अब हम देखते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म, इसको नोट कर लो अगर नोट करना है तो। स्टैंडर्ड इक्वेशन, ठीक है, ऐसे तो मैं कैसे भी रैंडमली लिख दिया, बट स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है? Standard form of quadratic equation, standard form of quadratic equation. Standard form जो मैं शुरू से आपको बताता आ रहा हूं वही है, a x square plus b x plus c equal to zero. इसको स्टैंडर्ड फॉर्म क्यों कहा गया है? इसको स्टैंडर्ड फॉर्म इसलिए कहा गया है क्योंकि जो वेरिएबल की पावर है, वेरिएबल की पावर जो है, variable has power in decreasing order, decreasing order. इस बात का क्या मतलब हुआ? X की पावर पहले टू है, x की पावर पहले टू है, with a x square with b next term x की पावर टू से वन हो गई, ठीक है, और अब x की पावर जीरो हो गई, x की पावर जीरो हो गई। यहां पे देखो ना, a x square means x की power two, b x, b x मतलब x की पावर वन है, कोई पावर नहीं तो वन होती, और यहाँ पे तो x है ही नहीं, तो क्या हम ये मान लें कि x की पावर जीरो है? हाँ बिल्कुल मान सकते हैं, क्योंकि अगर कोई भी नंबर पे आप जीरो पावर लगा दो तो उसका मतलब क्या होता है, that is equal to one, तो c इंटू वन सी ही होगा। इट मीन्स कि x की पावर पहले टू है, फिर वन है और फिर x की पावर जीरो है, इसलिए हम इसको लिखते हैं a x square plus b x plus c equal to zero. X की जो पावर्स हैं वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, इसलिए हम इस इक्वेशन को standard form of quadratic equation बोलते हैं। चलिए अब हम देख लेते हैं एनसीईआरटी के कुछ एग्जाम्पल्स 4.1 एक्सरसाइज से पहले। अब ये देखो एनसीईआरटी का पहला एग्जाम्पल है और उसका फर्स्ट पार्ट है। ये क्वेश्चन हमसे क्या चाहता है? ये क्वेश्चन हमसे चाहता है कि हम Quadratic Equations को रिप्रेजेंट करना सीखें और Quadratic Equations को पहचानना सीखें, ठीक है। बोल रहा है, आपने बहुत सारे वर्ड प्रॉब्लम्स किए होंगे, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ वर्ड प्रॉब्लम्स को समझने का, तो आप इसको ध्यान से देखना, अच्छे से फॉलो करना, और इसकी हेल्प से आप और भी चैप्टर्स के वर्ड प्रॉब्लम बहुत ही आसानी से कर पाओगे, इस टाइप के जितने भी होते हैं, ठीक है। बहुत ध्यान से देखना। John and Jeevanti together have 45 marbles, ठीक। जॉन और जीवंती मान लो भाई बहन है, इन दोनों के पास में कितने मार्बल्स हैं? कितने मार्बल्स हैं दोनों के पास में? इन दोनों के पास मार्बल्स जो हैं वो हैं 45। ठीक, both of them lost 5 marbles each. अब दोनों के पास 45 हैं, अभी हमें ये नहीं पता कि इसके पास कितने हैं और इसके पास कितने हैं। इस सिचुएशन को थोड़ा डिफरेंट कर दो। मानो आपके ब्रदर के पास में आप हो और आपका भाई है, ठीक, आप और आपके भाई दोनों के पास मिला के कितने चॉकलेट्स हैं? 12 चॉकलेट्स हैं, 12 चॉकलेट्स। मानो A plus B is equals to 12, ये आप हो, you, and this is your brother, ठीक। अच्छा, आपके पास और आपके भाई के पास मिला के 12 चॉकलेट्स हैं। तो अगर मैं आपको बोलूं, अगर मैं आपको बोलूं कि आपके पास, आपके पास 4 चॉकलेट्स हैं, मुझे पता चल गया कि आपके पास 4 चॉकलेट्स हैं, तो आपके भाई के पास कितनी चॉकलेट्स होंगी? आपके भाई के पास कितनी चॉकलेट्स होंगी? दोनों के पास मिला के 12 है। मुझे कैसे भी पता चल गया, मैंने चेक कर लिया कि आपके पास 4 हैं, तो आपके भाई के पास कितनी होंगी? आपके भाई के पास कितनी होंगी भाई? 12 माइनस 4 होंगी क्या? भाई टोटल 12 थी, 12 में से 4 आपके पास हैं, तो आपके भाई के पास 12 माइनस 4 जो कि 8 होंगी। इसी तरीके से आप इस सिचुएशन को यहां पे अप्लाई करो। कैसे? मान लो क्योंकि हम Quadratic equation पढ़ रहे हैं तो Quadratic equation में वेरिएबल एक ही होता है। ऐसा आप नहीं कह सकते कि जॉन के पास मान लिया एक्स है और जीवंती के पास मान लिया वाई है। तो अगर मैं आपको बोलूं कि जॉन के पास एक्स चॉकलेट्स हैं, सॉरी यहाँ पे मार्बल्स की बात हो रही, जॉन के पास एक्स मार्बल्स हैं, जैसे आपके पास 4 थी चॉकलेट, टोटल 12 थी, तो अब भाई के पास कितनी बची? 12 में से 4, 12 माइनस 4, तो जीवंती के पास कितने मार्बल्स हो जाएंगे? अगर जॉन के पास एक्स मार्बल्स हैं तो जीवंती के पास कितने हो जाएंगे? टोटल माइनस एक्स। ये बात मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। यहाँ पे वेरिएबल्स हमें एक ही लेने हैं, हमें वेरिएबल दो नहीं लेने, ठीक है। अच्छा, तो जीवंती के पास मार्बल्स हो जाएंगे 45 माइनस एक्स। अब सिचुएशन क्या दे दी? सिचुएशन दे दी उन्होंने both of them lost 5 marbles, ठीक। तो हम यहाँ पे इस सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कैसे? बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, धीरे धीरे आराम से समझो। भले आप शुरू के एक दो क्वेश्चंस में टाइम दो, बट फिर बहुत ही लाइक आसान हो जाएगा आपके लिए। तो हम लिख लेंगे let John had, let John had X marbles. मान लिया जॉन के पास एक्स थे, then तो जीवंती के पास कितने हो जाएंगे भाई? टोटल 45 थे, 45 माइनस एक्स, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या किया, both of them lost 5 marbles, दोनों के पांच पांच मार्बल्स खो गए, तो जितने थे उसमें से 5 चले गए। 5 मार्बल्स लॉस्ट बाय जॉन, ठीक। तो अब उसके पास कितने बचे, x माइनस 5 बचे, और 5 मार्बल्स लॉस्ट बाय जीवंती, जीवंती ने भी अपने 5 मार्बल्स खो दिए, तो उसके पास थे कितने, 45 माइनस एक्स थे, 45 माइनस एक्स थे, और इसमें से 5 और खो दिए, तो कितने बचे, 45 माइनस एक्स माइनस 5, तो 45 minus 5 40, you will get 40 minus x. Is this clear? अब क्या बोल रहा है, the product of the marbles they have is 1 to 4। इन दोनों के पास जो बचे मार्बल्स हैं अगर हम उनका प्रोडक्ट कर दें, अब कितने बचे हैं, जॉन के पास बचे x माइनस 5 और जीवंती के पास बचे 40 माइनस एक्स। अगर हम इनको प्रोडक्ट कर दें तो वैल्यू क्या मिल रही है हमें, 124। इस सिचुएशन को हमें मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करना है, ये क्वेश्चन बोल रहा है। करो भाई रिप्रेजेंट, मल्टीप्लाई करना तो आता ही होगा। पहले x का मल्टीप्लाई हम करेंगे 40 से, तो कितना हो जाएगा 40x। फिर x का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, इस x से करेंगे, तो x और माइनस एक्स का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। फिर इस 5 का मल्टीप्लाई हम 40 से करेंगे, तो minus five into forty, minus five into forty, तो आपको क्या मिलेगा, माइनस टू हंड्रेड मिलेगा। फिर इस 5 का मल्टीप्लाई हम इस माइनस एक्स में करेंगे, तो minus five into minus x, you will get plus five x is equal to one two four. ठीक है बेटा, अब देखो, अब टर्म्स को इकट्ठा कर लो, 40x और 5x मिला के कितना हो गया, 45x, और यहाँ पे एक्स स्क्वायर। तो स्टैंडर्ड फॉर्म मैंने आपको कैसे बताई थी कि एक्स स्क्वायर को सबसे पहले लिखना है, तो एक्स स्क्वायर वाली टर्म को सबसे पहले लिख लो, इसमें माइनस है कोई बात नहीं, बना रहने दो, minus x square, forty x और फाइव एक्स को ऐड कर लो, क्योंकि एक्स स्क्वायर के बाद कौन सा टर्म आना चाहिए, एक्स वाला टर्म आना चाहिए, तो एक्स वाले टर्म कौन से, फोर्टी एक्स और five x, forty five x हो गया, और यहाँ पे माइनस टू हंड्रेड है, और इस वन टू फोर को इधर ले आओ। इधर क्यों ले आओ, क्योंकि हमें इक्वल टू जीरो शो करना है। Quadratic equation थी हमारी a x square plus b x plus c equal to zero, तो इस साइड में हमें राइट साइड में जीरो रखना है, तो इस टर्म को भी इधर ले आओ, तो इधर माइनस टू हंड्रेड था और ये माइनस वन टू फोर भी इधर आ गया, तो माइनस टू हंड्रेड और माइनस वन टू फोर मिला के हो गया minus three two four equal to zero. अब ये इक्वेशन ठीक है, बट इसको अगर प्रॉपर आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो तो आप ट्राई करो कि ए की वैल्यू को, ए की जो वैल्यू है वो नेगेटिव में ना आए। अभी यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है, अगर मैं लिख रहा हूं माइनस एक्स स्क्वायर, अगर मैं लिख रहा हूं माइनस एक्स स्क्वायर तो ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, ए क्या होता है, ए एक्स स्क्वायर होता है plus b x plus c. तो ए की वैल्यू यहाँ पे कितनी है, ए की वैल्यू माइनस वन है, minus one into x square is minus x square ना, तो यहाँ पे ए की वैल्यू माइनस वन है। तो आप ट्राई करो कि ए की वैल्यू नेगेटिव में ना हो, तो इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस पूरी इक्वेशन को, इस पूरी इक्वेशन को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो, इस पूरी इक्वेशन को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो। जब आप माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो ये एक्स स्क्वायर जो है ये पॉजिटिव हो जाएगा और बाकी सारे टर्म्स का साइन चेंज हो जाएगा। या फिर आप क्या कर सकते हो, इस पूरी इक्वेशन को इस साइड लिए जाओ, तब भी तो यही होगा। इस पूरी इक्वेशन को आप जब इस साइड लेके जाओगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, minus x square plus x square हो जाएगा, forty five x minus forty five x हो जाएगा और थ्री टू फोर पॉजिटिव में आ जाएगा और इक्वल टू जीरो। ठीक है, अच्छा तो आप कुछ भी कर सकते हो, चाहे माइनस से मल्टीप्लाई करो, चाहे इस पूरे टर्म को इधर लेके जाओ और इस जीरो को इधर ले आओ, इट्स द सेम थिंग। तो अगर आप ऐसा करोगे तो क्या हो जाएगा, minus x square plus x square में बन जाएगा, forty five x minus forty five x हो जाएगा और minus three two four plus three two four हो जाएगा, इक्वल टू जीरो। ये हो गया इस प्रॉब्लम का मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन। तो अब इस इक्वेशन में अगर मैं बात करूं x square minus forty five x plus three two four, A की वैल्यू कितनी है वन, बी की वैल्यू कितनी है माइनस फोर्टी फाइव और सी की वैल्यू कितनी है थ्री टू फोर। इस क्वेश्चन को नोट कर लो। ठीक है, वैसे तो इस क्वेश्चन में ये भी पूछा है कि कितने मार्बल्स हैं जॉन के पास स्टार्टिंग में और जीवंती के पास, बट क्योंकि अभी हमने Quadratic equation को सॉल्व करना नहीं सीखा है, कोई भी इक्वेशन होती है, जैसे ये इक्वेशन है two x plus four equal to zero, तो यहाँ से इसको आप सॉल्व करते हो ना, एक्स की वैल्यू मिलती है। हर इक्वेशन को सॉल्व करने से सोल्यूशन आपको मिलेगा। वैसे ही x square minus forty five x plus three two four को भी सॉल्व करने से आपको जो सोल्यूशन मिलेगा वो आपको ये बताएगा कि x की वैल्यू कितनी है। अगर आपको x की वैल्यू पता चल जाएगी तो पता चल जाएगा जॉन के पास कितने मार्बल्स थे और जीवंती के पास में कितने मार्बल्स थे। बट क्योंकि अभी हमने Quadratic equation को सॉल्व करना नहीं सीखा है तो ये सोल्यूशन मैं आपको लास्ट में बताऊंगा जब हम इसको सॉल्व करना सीख लेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तो प्लीज नोट दिस डाउन। देखो ये question, cottage industry produces a certain number of toys in a day. ठीक है, एक कॉटेज इंडस्ट्री है जो कि कुछ टॉयज प्रोड्यूस कर रही है एक दिन में। ठीक, अच्छा, the cost of production of each toy in rupees was found to be 55 minus the number of toys produced in a day. पहले क्वेश्चन को समझो, बोल रहा है कॉटेज इंडस्ट्री प्रोड्यूस कर रही है certain number of toys in a day, तो यहां पे हम लिख लेंगे number of toys produced in a day, मान लो एक्स टॉयज बना रही है वो, ठीक। बोल रहा है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, एक टॉय को बनाने में जो कॉस्ट लग रही है उनको, वो लग रही है 55 minus the number of toys produced in a day. बोल रहा है कि एक टॉय को बनाने की जो कॉस्ट है, cost for producing a toy in a day, एक दिन में एक टॉय को बनाने की जो कॉस्ट है वो है 55 minus the number of toys produced in a day. अगर एक दिन में, अगर एक दिन में 10 टॉयज प्रोड्यूस्ड हो रहे हैं, अगर एक दिन में 10 टॉयज बन रहे हैं, तो एक टॉय को बनाने की the cost of production of each toy, एक कॉस्ट ऑफ एक टॉय को बनाने की जो कॉस्ट है वो आएगी 55 माइनस 10, जितने बन रहे हैं 55 में से उसको घटा दो, वो होगी कॉस्ट एक को बनाने की। बोल रहा है 55 minus the number of toys, तो कितने बन रहे हैं एक दिन में, एक दिन में एक्स बन रहे हैं, तो एक को बनाने की कॉस्ट एक दिन में, एक खिलौने को बनाने की कीमत एक दिन में होगी 55 माइनस जितने टॉय एक दिन में बन रहे हैं, एक्स बन रहे हैं, ठीक। ऑन अ पर्टिकुलर डे, किसी पर्टिकुलर डे की बात करी हमने, मान लो मंडे की बात की, ट्यूसडे की बात की या वेंसडे की बात की, तो बोल रहा है total cost of production was rupees 750। बोला कि टोटल कॉस्ट एक पर्टिकुलर दिन में, ट्यूसडे, वेंसडे या फ्राइडे, किसी भी दिन अगर हमने एक रैंडम दिन चूज किया तो हमने देखा उस दिन टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है 750 रुपीज, ठीक है। तो इस सिचुएशन को हमें रिप्रेजेंट करना है। अच्छा, टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन का मतलब समझो पहले। मानो, मानो एक दिन में, एक दिन में 10 टॉयज प्रोड्यूस हो रहे हैं, 10 खिलौने एक दिन में बन रहे हैं, ठीक, एक दिन में 10 खिलौने बन रहे हैं। एक खिलौने को बनाने की कॉस्ट, एक खिलौने को बनाने की कॉस्ट मानो है 35 rupees, 35 rupees cost of one toy, एक टॉय को बनाने की कॉस्ट एक दिन की, ठीक, एक दिन में अगर हम एक टॉय बनाएंगे तो उसकी कॉस्ट है 35 रुपीज। तो टोटल कॉस्ट कितनी हो जाएगी, total cost, total cost for one day, एक दिन की कंपनी की लागत कितनी लगेगी टॉयज बनाने की। एक टॉय बन रहा है 35 रुपए में, 10 टॉयज बनाने हैं, 35 इंटू 10। ये एनालॉगी मैंने आपको क्यों दी, जिससे कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ जाए, ठीक। अच्छा, सेम चीज यहां पे करनी है। बोल रहा है कि एक दिन में एक्स खिलौने बन रहे हैं, एक दिन में एक्स खिलौने बन रहे हैं, total cost, total cost for one day, एक दिन में एक्स खिलौने बन रहे हैं और एक खिलौने को बनाने की एक दिन की कॉस्ट है 55 माइनस एक्स, तो जितने खिलौने बन रहे हैं इंटू जितनी उनकी एक की कॉस्ट है।
एक की कीमत 55 माइनस एक्स इतने बन रहे हैं, तो ये सम किसके बराबर होना चाहिए, 750 है टोटल कॉस्ट। यही हमारी इक्वेशन थी। अब इसको सॉल्व कर लो बेटा। इसको सॉल्व कैसे करोगे, इसका मल्टीप्लिकेशन पहले इसमें, तो ये 55x माइनस फिर इसका मल्टीप्लिकेशन इसमें, तो x का मल्टीप्लिकेशन माइनस एक्स में करोगे तो माइनस का एक्स स्क्वायर आ जाएगा बराबर 750। हमें कैसे लाना है, हमें लाना है a x square plus b x plus c के फॉर्म में लाना है। तो बस कोई दिक्कत नहीं, एक्स स्क्वायर वाले टर्म को पहले लिख लो, एक्स स्क्वायर वाले टर्म को पहले लिख लिया, 55x को बाद में लिखो, एक्स वाले टर्म को एक्स स्क्वायर के बाद लिखो, और इस 750 को इधर लाना पड़ेगा क्योंकि हमें इक्वल टू जीरो करना है। तो इस माइनस सेवन फिफ्टी को इधर ले आओ, पुराने वाले क्वेश्चन की तरह से माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दो पूरी क्वेश्चन में, माइनस कॉमन ले लो। तो जब आप कॉमन लोगे तो क्या बचेगा, x square minus minus one का मल्टीप्लाई दोनों तरफ कर दो, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगी आपकी quadratic equation x square minus fifty five x plus seven fifty is equals to zero. यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है बेटा, वन, बी की वैल्यू माइनस फिफ्टी फाइव और सी की वैल्यू सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी। अब बोल रहा है we would like to find out the number of toys produced on that day. हमें बताना है कि उस दिन कितने खिलौने बने थे, मतलब एक दिन में कितने खिलौने बने थे, ठीक है। तो हमें x की वैल्यू चाहिए, x की वैल्यू, x की वैल्यू कैसे मिलेगी, इस इक्वेशन को सॉल्व करके, जो कि अभी तक हमने सीखा नहीं है कि Quadratic equation को कैसे सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम सॉल्व करेंगे, तब इसका सोल्यूशन हम फाइंड आउट करेंगे। तब तक के लिए आप Quadratic equation के फॉर्म में इस प्रॉब्लम को कैसे लिखना था आपने वो सीख लिया, नोट कर लो। अब ये क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है check whether the following are quadratic equation. हमें चेक करना है कि ये जितने भी प्रॉब्लम्स आपको गिवन है ये Quadratic equation है या नहीं। चेक करने का तरीका क्या है, चेक करने का तरीका है बच्चों, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो जीरो नहीं होना चाहिए। चलिए एक एक करके हम चेक करते हैं। पहला है x minus two whole square plus one equals to two x minus three, इसको लिख लेते हैं, इसको ओपन करते हैं, a minus b whole square को ओपन करते हैं तो ये हो जाएगा x square plus four minus four x, ठीक है, plus one equals to two x minus three. अब देखो यहाँ पे टू एक्स को इधर ले आओ, ये फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा, और इस थ्री को भी इधर ले आओ तो ये कितना हो जाएगा फाइव Minus four x minus two x इधर आ गया, ये हो गया माइनस सिक्स एक्स। और इस थ्री को भी आप क्या करो, इधर ही ले आओ, क्योंकि हमें राइट साइड में इक्वल टू जीरो चाहिए। फॉर्म क्या है हमारा, a x square plus b x plus c equal to zero, इस फॉर्म का चाहिए और हमें चेक करना है तो ए की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अब देखो तो ये कितना हो जाएगा, x square minus six x plus eight equal to zero. Simple question. So इस पे मैं टिक लगाता जा रहा हूं, it means कि ये quadratic equation है। ठीक, अब देखो सेकंड पार्ट देखो, ये बोल रहा है x की मल्टीप्लाई करनी है पहले x plus one में, तो ये कितना हो जाएगा, x square plus x, x square plus x plus eight is equal to कितना हो जाएगा ये x plus two x minus two. तो ये किसका फॉर्मूला है, a plus b a minus b, a plus b a minus b. आप आइडेंटिटी लगा दो, नहीं तो आप मल्टीप्लाई कर लो। A plus b a minus b क्या होता है, a square minus b square. अगर आइडेंटिटी याद नहीं है तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर लो। तो a square minus b square, a plus b a minus b, तो ए स्क्वायर मतलब x का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर फोर, डायरेक्ट कर दिया मैंने। नहीं तो आप एक्स स्क्वायर फिर इसका इसमें फिर इसका इसमें फिर इसका इसमें सेम वैल्यू मिलेगी। अब देखो बेटा ये कितना हो गया, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा। क्यों, एक्स स्क्वायर को जब आप इधर लाओगे तो x square minus x square हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। अब देखो वैल्यू क्या बच रही है, एक्स प्लस एट और इस फोर को इधर लाओ इक्वल टू जीरो, तो ये क्या मिल रहा है, x plus twelve equal to zero. क्या इस इक्वेशन में, क्या इस इक्वेशन में ए जीरो है? हाँ जी है, क्योंकि ए जीरो है तभी यहाँ पे एक्स स्क्वायर एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। It means this is not a quadratic equation. ठीक, क्रॉस लगा दिया। इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। अब देखो मल्टीप्लाई करो, x into two x, two x square plus three x is equals to x square plus one, बहुत सिंपल। अब देखो एक्स स्क्वायर को इधर ले आए, two x square minus x square, value मिली x square plus three x, one को भी इधर ही ले आओ, is equal to zero. A की वैल्यू वन, बी की वैल्यू थ्री और सी की वैल्यू माइनस वन। It means कि ये एक quadratic equation है। अच्छा, अब इस पे देखो x plus b to the whole cube, तो a plus B का होल क्यूब क्या होता है बच्चों, a plus b whole cube. देखते ही बच्चों को लग जाएगा कि भाई यहाँ पे तो क्यूब है, हमें तो x की हाईएस्ट पावर टू चाहिए। देखते ही भैया नहीं quadratic equation नहीं है, अरे भाई सॉल्व तो कर लो पहले। तो a plus b to the whole cube क्या होता है, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square, ये होती है आइडेंटिटी।
ठीक है। अच्छा, तो a plus b to the whole cube, तो x प्लस टू का होल क्यूब करना है, तो वैल्यू क्या मिलेगी हमें, x cube plus two cube, two cube is eight plus three a square b, it means three a की जगह x, एक्स स्क्वायर और b की जगह two, three x square into two, तो ये हो जाएगा value six x square plus three a b square, three a b square, तो वैल्यू कितनी मिलेगी हमें, three into a x three x और टू का स्क्वायर करना है तो three x into four twelve x, simple. ठीक है, सब चीजें बहुत सिंपल है, मैं फिर भी बता रहा हूं आपको। अच्छा, अब यहां पे देखो, क्या x क्यूब और x क्यूब कैंसिल आउट हो जाएंगे? हाँ जी, x क्यूब को आप इधर लाओगे तो x cube minus x cube means इसको आप कैंसिल आउट कर सकते हो। अब इसको इकट्ठा कर लो तो सिक्स एक्स स्क्वायर हमें सबसे पहले लिखना पड़ेगा क्योंकि x की पावर टू है। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, प्लस ट्वेल्व एक्स लिख देंगे। ये माइनस फोर इधर आ जाएगा और पहले से एट है तो eight plus four twelve equal to zero. अभी ये Quadratic equation है, हाँ है। अभी इसमें कुछ कॉमन भी दिख रहा है, ठीक है, तो क्या कॉमन दिख रहा है बेटा, थ्री कॉमन है, तो पूरी इक्वेशन से थ्री कॉमन ले लो, तो अंदर कितना बचेगा, two x square plus four x equals to zero. तो ये थ्री इधर से डिवाइड होगा, जीरो हो जाएगा, तो वैल्यू कितनी हो गई, two x square plus four x plus four equal to zero. Quadratic equation है क्योंकि x का टर्म कोफिशिएंट जीरो नहीं है, तो इसको आप नोट कर लो। पहला, तीसरा और चौथा ये Quadratic equation है, सेकंड नहीं है। ठीक है, तो इस इंट्रोडक्शन पार्ट में बस इतना ही। Quadratic equation का पहला लेक्चर हमने कंप्लीट कर लिया है। आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल गई होगी कि Quadratic equation क्या होती हैं, उनको कैसे हमें सॉल्व करना है, ये हम सीखेंगे अगले वीडियो में। अभी तक आपने सिर्फ उनको पहचानना सीखा है और उनको मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करना सीखा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अगले वीडियो के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। Thank you.